जिस आदमी को मरा हुआ जानकर लोग उसके अंतिम संस्कार की तैयारी कर रहे थे, शमशान ले जाकर चिता पर लिटाने तक की प्रक्रिया भी शुरू हो चुकी थी। वह अंतिम समय में जैसे सोते से जाग उठा। हैरान कर देने वाली बात मध्य प्रदेश के मुरैना से एक ऐसे ही अजीबोगरीब मामला सामने आया है। दरअसल एक शख्स को मुर्दा समझकर परिवार वाले शमशान घाट लेकर आ गए। अंतिम संस्कार की सारी तैयारियां हो चुकी थी, तभी अचानक लोगों को पता चला कि इस युवक में अभी भी जान है। इसके बाद सभी हैरान रह गए। इसके बाद शमशान घाट पर डॉक्टर को बुलाया गया। यह अजीबोगरीब मामला मुरैना शहर के वार्ड क्रमांक सैंतालीस के शांति धाम का है। यहाँ जीतू प्रजापति नाम का युवक किडनी से जुड़ी समस्या से लंबे समय से जूझ रहा था। मंगलवार को अचानक उसकी तबीयत बिगड़ गई। परिजनों को लगा कि उसकी मौत हो गई है। कुछ लोगों ने नाक और मुंह पर उंगली रखकर सांस चेक किया, सीने पर कान रखकर उसकी धड़कनें भी सुनी गई। लेकिन जब उन्हें लगा कि वह जिंदा नहीं है तो उन्होंने अपने रिश्तेदारों और पड़ोसियों को बुलाकर उसकी अर्थी सजाई। फिर अंतिम यात्रा लेकर शांति धाम पहुंचे, जहां युवक का कुछ ही देर में अंतिम संस्कार होने वाला था। चिता भी सजा ली गई थी, तभी उसका शरीर अचानक से हिलने डुलने लगा। ऐसे लग रहा था कि मानो वह यह कह रहा हो कि मैं अभी जिंदा हूँ। इसी हलचल को देखकर उसके परिजनों ने फौरन शांतिधाम में डॉक्टर बुलाया, जहां डॉक्टर ने युवक को ईसीजी चेक करने के बाद ग्वालियर रेफर कर दिया। अगर जरा सी भी देर हो जाती तो ऐसा भी हो सकता था कि लोग उसका अंतिम संस्कार कर देते। फिलहाल अभी भी युवक की हालात गंभीर बनी हुई है। वहीं जीतू प्रजापति का शव यात्रा में शामिल होते हुए व्यक्ति का कहना है कि युवक को मत समझकर उसके अंतिम संस्कार की पूरी तैयारियां कर ली गई थी, लेकिन अचानक से ऐसा लगा कि युवक की अभी भी सांसें चल रही हैं। डॉक्टरों ने ईसीजी की, जिसके बाद उन्होंने युवक को ग्वालियर रेफर करा। वहीं सीएमएचओ राकेश शर्मा का कहना है कि युवक को उसके परिजनों ने मृत समझकर अंतिम संस्कार करने के लिए शांतिधाम लाए थे, लेकिन शरीर में कुछ हलचल होने के बाद उसे ग्वालियर रेफर कर दिया गया है। होता यह है कि वेरीफाई करने से पहले दो बार चेकअप किया जाता है, आधा घंटे के अंतराल में उसके बाद ही पुष्टि होती है। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।